दोस्तों, आज की डेट में ये जो महामारी फैली हुई है, इसकी बहुत ज़्यादा हमारे पास कोई ना कोई दवाई है और ना ही समझ है ज़्यादा कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन एक चीज़ तो समझ में सबके आ रहा है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो हम बात कर रहे हैं वो है देसी नुस्खों की, हमारे घरेलू उपचार की और ख़ासकर जो हमारे घर में रसोई में जो चीज़ें हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, जो मसाले हैं उनकी। एक वीडियो बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है, बहुत ही ज़्यादा इस समय लोग बात कर रहे हैं एक होम रेमेडी के बारे में, जो कि है कपूर, लौंग और अजवाइन की पोटली। जी हाँ दोस्तों, ये मैंने भी ट्राई किया जब मैं थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब थी। आ, तो ये एक रामबाण की तरह काम करता है दोस्तों। मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि ये कितना अच्छा उपाय है। इसको आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं इसी वजह से ये वीडियो लेके आई हूँ आप लोगों के सामने। इसके लिए हमें चाहिए देसी कपूर, अगर आपके पास है तो बहुत ही अच्छा है। चार से पाँच लौंग ले लीजिए, एक रुमाल ले लीजिए आप, उसमें एक से दो चम्मच बड़ा अजवाइन रखिए और उसके ऊपर कपूर रखिए, उसके बाद लौंग रखिए। कुछ लोग नीलगिरी का तेल भी डालते हैं, लेकिन वो सबके पास नहीं होता है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो हो। उसके बाद आप इसकी जो पोटली है इसको बना लीजिए, चाहे तो आप ऐसे ही गांठ लगा लीजिए या फिर आप रबड़ लगा लीजिए, जैसे मर्ज़ी आप कर सकते हैं कीजिए। आपके पास जितने भी लोग हैं, जितने भी आपके पास कमरे हैं, हर कमरे में एक एक रख दीजिए पोटली, हर इंसान को एक एक दे दीजिए। थोड़ी थोड़ी देर में वो सूंघते रहें। अगर उनकी तबीयत ख़राब है तो भी आप इसको रखिए, और अगर नहीं ख़राब है, ज़रूरी नहीं है कि आपके घर में किसी की तबीयत नहीं ख़राब है तो आप इसको ना रखें, इसको ज़रूर रखिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों, ये मैं ट्राई कर चुकी हूँ, इसलिए मैं आप लोगों के सामने ये लेके आई हूँ। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो इसको आप अपने साथ रखें, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और दूसरी चीज़ ये कि सुबह और शाम आप अपने घर में ये जो कपूर है और लौंग है इसको जलाते रहें, इससे भी आपके जो वातावरण है वो शुद्ध रहेगा। और साथ ही साथ आपको ये जो पोटली है एक हफ्ते में चेंज करते रहना है। और अगर आप चाहते हैं तो ये जो पोटली है आ, फेंक भी सकते हैं चीज़ें, लेकिन आ, मैं तो क्या करती हूँ, मैं तो इसको जला देती हूँ, तो इसे और भी अच्छे से जो वातावरण है वो शुद्ध हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो सिर्फ आपको इतना करना है कि जिससे भी आप प्यार करते हैं, अपने दोस्तों से, अपने परिवार से, हर उस इंसान के पास ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि इस टाइम पे एक दूसरे का सहारा हम पास जाके तो नहीं दे सकते, लेकिन दूर से हम जो कर सकते हैं वो हमें ज़रूर करना चाहिए। अगर कोई भी रिक्वेस्ट या फिर कोई सजेशन है चैनल के लिए तो नीचे कमेंट ज़रूर करना। ऐसे ही और फुल यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।